Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, Veterinary के registration स्टार्ट हो चुके हैं। इसका जो टाइमिंग है वो बिल्कुल ही लिमिटेड है, यानी कि registration और fees पेमेंट की लास्ट डेट 23 मार्च 22 है। तो इसका registration आपको जल्द ही करना होगा। मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपने registration करना है और फिर इसकी चॉइस फिलिंग की जो लास्ट डेट है वो 24 मार्च 22 है, तो इसका चॉइस फिलिंग भी आपको जल्द ही करना होगा। तो इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में बात करेंगे कि आपने कैसे स्टेप बाय स्टेप इस फॉर्म को फिल करना है। तो फॉर्म को फिल करने का तरीका सेम एमसीसी के mbbs bds का अगर आपने फॉर्म फिल किया है तो वो सेम application form है, यानी कि उसी तरह ही फिल किया जाएगा, उससे कुछ स्टेप्स कम हैं इसमें। तो सबसे पहले आप इसकी वेबसाइट vci.dadf.gov.in पर जैसे ही विजिट करेंगे, यहाँ राइट साइड में admission and e counselling services for session 21-22 लिखा है, इस पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे, click here for online counselling का यहाँ एक टेप दिया गया है, इस पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही इस टेप पर क्लिक करेंगे, आपके पास में दो ऑप्शन यहाँ शो होंगे। अगर आपने पहले registration करना है तो नीट के रोल नंबर फिल करने हैं, पासवर्ड फिल करना है, सिक्योरिटी पिन फिल करना है, उसके बाद में साइन इन करना है। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं और न्यू registration करना चाहते हैं तो न्यू कैंडिडेट registration पर क्लिक करना है। यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन दी गई है, I agree पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही I agree पर क्लिक करेंगे, यहाँ आपके पास में registration फॉर्म ओपन हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि ये जो application form है ये 5 स्टेप्स में कंप्लीट होगा। पहली जो स्टेप होगी registration फॉर्म होगा जो आप यहाँ देख रहे हैं, उसके बाद में application form होगा, उसके बाद में क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करनी होगी, उसके बाद में education डिटेल फिल करनी होगी, कॉन्टैक्ट डिटेल फिल करनी होगी और उसके बाद में प्रीव्यू और सबमिट करके हम इसका प्रीव्यू देख सकते हैं और registration fees पे करके चॉइस फिलिंग करेंगे। तो इस प्रकार से इसके स्टेप्स रहेंगे। तो पहला स्टेप इसमें, अ, कैंडिडेट registration का है, तो इसमें आपने रोल नंबर फिल करना है जो नीट के आपके रोल नंबर थे। इसके बाद में एप्लीकेशन नंबर, जो नीट के एप्लीकेशन नंबर थे वो फिल करने हैं, कैंडिडेट का नेम, मदर नेम और डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद में नीचे सिक्योरिटी पिन दिए गए हैं, ये आपको इस बॉक्स में फिल करने के बाद में सबमिट करना है। तो जैसे ही आप सबमिट करेंगे, यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड क्रिएट करने के लिए आप इस बात को जानते हैं कि इसकी पॉलिसी होती है पासवर्ड की, ये होती है कि इसमें एक, अ, कैपिटल लेटर होना चाहिए, स्मॉल लेटर होना चाहिए, फिगर होना चाहिए और स्पेशल करेक्टर जैसे एट द रेट ऑफ हो गया, डैश हो गया, इस प्रकार का स्पेशल करेक्टर होना चाहिए। तो इस प्रकार का आप पासवर्ड इसमें चूज करें। तो इसमें पासवर्ड फिल करें, कंफर्म पासवर्ड जो चूज कर रहे हैं वही कंफर्म पासवर्ड में डालें। सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में सबमिट एंड नेक्स्ट पर क्लिक करें। यस के ऑप्शन पर यहाँ क्लिक करें सबमिट के लिए। और इसके बाद में यहाँ आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, जो आपने नीट का application form फिल करते समय मोबाइल नंबर दिए थी उसी मोबाइल नंबर पर यहाँ पर ओटीपी आएगा और जो मेल आईडी दिया था उसी मेल आईडी पर ओटीपी आएगा। दोनों पर सेम ही आता है। या तो आप मोबाइल पर आया हुआ ओटीपी यहाँ फिल कर दें या फिर ईमेल आईडी पर आया हुआ ओटीपी फिल कर दें। इसके बाद में सिक्योरिटी पिन ये डालने के बाद में आप वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका registration फॉर्म का जो स्टेप था वो कंप्लीटेड हो चुका है। अभी आपने application form की स्टेप को कंप्लीट करना है तो नीचे फिल application form का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपने क्लिक करना है। अगर यहाँ नहीं मिलता है तो लेफ्ट साइड में फिल application form का टैब मिल रहा है, उस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद में जेंडर में आपका जो नीट के application form में आपने जेंडर फिल किया था वो आएगा, नेशनलिटी वही आएगी जो आपने फिल कर रखा है, रिलीजियन आपने यहाँ फिल करना है, कैटेगरी आपकी जो आपने फिल किया है वो कैटेगरी आ जाएगी। इसके बाद में अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो येस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। सेव एंड नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपका ये second स्टेप जो application form का second स्टेप भी कंप्लीट हो चुका है। यस पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आपके पास में आएगा। यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करनी है। क्वालिफिकेशन डिटेल में पासिंग स्टेटस में पास्ड लिखना है, पासिंग ईयर लिखना है आपका ट्वेल्थ का। इसके बाद में रोल नंबर फिल करने हैं ट्वेल्थ के, स्कूल का नेम एंड एड्रेस लिखना है ट्वेल्थ का, और पिन कोड जहां पर आपका स्कूल लोकेटेड है उस एरिया का पिन कोड यानी पोस्टल कोड, जो पोस्ट ऑफिस का कोड होता है वो यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में सब्जेक्ट वाइज मार्क्स फिल करने हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इंग्लिश, बायोलॉजी या फिर बायोटेक्नोलॉजी के। इसके अंदर पासिंग स्टेटस में सभी में पास्ट करना है। मैक्सिमम मार्क्स जो हंड्रेड का होता है, किसी का वन हंड्रेड फिफ्टी होता है, तो वो मैक्सिमम मार्क्स यहाँ डाल दें। इसके बाद ऑब्टेन मार्क्स भी आगे फिल कर दें कि कौन से सब्जेक्ट में आपने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए थे, वो सारी डिटेल फिल करने के बाद में सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो ये आपका क्वालिफिकेशन का जो स्टेप है वो भी कंप्लीट हो चुका है। आगे आपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालने हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल्स में कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डालना है। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस एक ही है तो सेम एज कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस पर क्लिक कर दें, अदरवाइज अलग-अलग है तो नीचे परमानेंट एड्रेस डाल दें। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे तो आपका कॉन्टैक्ट डिटेल का जो स्टेप है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी आपने application form का प्रीव्यू देखना है, उसके बाद में फाइनल सबमिट करना है। यहाँ पर आप एक बार पूरा चेक कर ले, आपका जो फोटो राइट साइड में फोटो शो होगा, जो आपने नीट के application form में फिल करते समय फोटो अपलोड किया था वो राइट साइड में शो होगा। उसके बाद में आपके roll number, application number, mother name, gender, date of birth, ये सारी चीजें यहाँ पर शो होंगी। तो आप एक बार इनको चेक कर लें। जो जितने भी हमने पांच स्टेप में ये फॉर्म फिल किया था वो सारी फाइव स्टेप्स यहाँ आपको शो होंगी। अगर आपने इसमें कोई मिस्टेक नजर आ रही है, उसमें कुछ चेंज करना है, करेक्शन करना है, तो यहाँ पर प्रीवियस का बटन दे रखा है, उस पर आपने क्लिक करना है। अगर आपका बिल्कुल सही है, इसमें कोई चेंज नहीं करना, तो जो डिक्लेरेशन का चेक बॉक्स है उस पर टिक कर देना है और सेव एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही सेव एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे, यस के ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। यस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस यहां आएगा आपके पास। यहां पर आपको अभी registration fees पे करनी है। जब तक आप registration fees पे नहीं करेंगे तब तक आप चॉइस फिल नहीं कर सकते। तो इसकी जनरल की जो registration fees है वन थाउजेंड रुपीज है। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की registration fees है वो नाइन हंड्रेड रुपीज है। इसके अलावा S C, S T, P W D candidate की फाइव हंड्रेड रुपीज यहाँ पर registration fees है वो आपको पे करनी है। तो ये registration fees पे करने के बाद इसके बाद में आप चॉइस फिल कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि जो सिक्योरिटी मनी होती है इसकी वो mop up राउंड में फिल किया जाता है। आपको यहाँ पर सिर्फ registration fees ही पे करनी है। तो जैसे ही आप registration fees पे कर देंगे उसके बाद में आप चॉइस फिल कर सकते हैं। registration fees आप कार्ड से कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट का इसमें ऑप्शन दिया गया है, तो आप इसमें fees पेड कर सकते हैं। कार्ड, कार्ड से भी कर सकते हैं, यानी कि क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, दोनों कार्ड में किसी से भी कर सकते हैं। नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं और इसमें यूपीआई का ऑप्शन भी दिया गया है, उससे भी कर सकते हैं आप। फोन पे, गूगल पे वगैरह जो भी है उससे भी आप इसमें कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। कंप्लीट हो जाने के बाद में अगर आप फिर से इसमें लॉगिन करना चाहते हैं तो क्लिक here online counselling पर क्लिक करना है। आपने यहाँ रोल नंबर फिल करना है, पासवर्ड फिल करना है और सिक्योरिटी पिन डालने के बाद में साइन इन करना है। तो साइन इन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। जो आपने पे registration fees का ऑप्शन है वो यहाँ से हट जाएगा और यहाँ से आप चॉइस फिलिंग पर क्लिक करके जो 54 कॉलेजेज हैं उसको टॉप से लोवेस्ट के क्रम में यहाँ फिल कर दें। जो कॉलेज आप पहले लेना चाहते हैं उसको पहले फिल करें, उसके बाद में नेक्स्ट कॉलेज फिल करें। तो ये इसमें कैसे आपने application form फिल करना है इसके बारे में जानकारी थी। नेक्स्ट के वीडियो में मैं आपको रूलिंग के बारे में बता दूंगा, क्या रूल है first round के, second राउंड के जो भी हैं वो मैं नेक्स्ट के वीडियो में समझा दूंगा। तो इसके लिए आपके पास अभी लिमिटेड टाइम है, टाइम कम है, जितना जल्दी हो सके आप registration कर दें, लास्ट डेट का वेट ना करें, क्योंकि लास्ट डेट को काफ़ी रश होता है और इसमें कभी पेमेंट हो जाता है, कभी पेमेंट अटक जाता है registration fees का, तो उसमें काफ़ी प्रॉब्लमें आती हैं। तो जब आपको registration करना ही है, admission लेना ही है, तो आप तुरंत registration कर दें इसमें। बाकी डिटेल से मैं आपको नेक्स्ट के वीडियो में बता दूंगा। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।